हेलो एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल इंजीनियरिंग कैप्सूल्स में। और आज के इस वीडियो में हम 3rd semester का, अ, सिविल इंजीनियरिंग का syllabus जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि हमारे जो, अ, ऑफलाइन इंजीनियरिंग कोर्सेज़ हैं 3rd semester के वो स्टार्ट हो चुके हैं, 3rd और फिफ्थ semester के। तो कोई भी स्टूडेंट अगर इंटरेस्टेड है तो ये स्क्रीन पे दिए हुए नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। 3rd semester civil engineering का जो है ये हम J and K state board of technical education के syllabus को डिस्कस कर रहे हैं। तो 3rd semester का जो हमारा syllabus है, 3rd semester में हमारे छः टोटल सब्जेक्ट्स हैं जिसको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहला सब्जेक्ट जो इन्होंने लिखा है that is fluidmechanics. तो बीइंग अ सिविल इंजीनियर आप सबको पता है कि fluidmechanics आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। क्यों इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है? क्योंकि एक इंजीनियर जो है, खासकर मैकेनिकल और सिविल इंजीनियर्स जो हैं, इनको मैटर की सभी फॉर्म्स के साथ डील करना होता है। आप सॉलिड्स के साथ भी डील करते हो, आप लिक्विड के साथ भी डील करते हो, आप गैसेस के साथ भी डील करते हो। और जो हमारी गैसेस और लिक्विड्स हैं इनको हम फ्लूइड कहते हैं। फ्लूइड एक ऐसा सबस्टेंस हो सकता होता है जो फ्लो करता है, या आप कह सकते हैं जो कंटिन्यूसली डिफॉर्म होता है under the effect of shear stresses. Shear stresses की वजह से कंटिन्यूसली डिफॉर्म होता है, उस सबस्टेंस को हम फ्लूइड कहते हैं। तो fluidmechanics एक ब्रांच है सिविल इंजीनियरिंग की जो डील करती है behaviour of the fluid under the effect of the external load और एक्सटर्नल प्रेशर। फ्लूइड का क्या बिहेवियर रहता है वो हम fluidmechanics के अंदर पढ़ते हैं। तो fluidmechanics बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, ठीक है, क्योंकि कल को आपने, अ, डैम्स आपने कंस्ट्रक्ट करने हैं। तो अब आप बोलोगे sir fluid, water is a fluid, you know, जो पानी है वो फ्लूइड है और पानी में बहुत सारे स्ट्रक्चर्स आपको कंस्ट्रक्ट करने हैं, पानी के साथ आपको बहुत जगह पे डील करना है। अगर आप water supply and waste water engineering को पढ़ते हो तो वाटर सप्लाई भी आप ही के सिविल इंजीनियरिंग का ही पार्ट है, यानी, आ, लोगों के घर तक पानी को पहुंचाना, पानी को किसी सोर्स से लेकर साफ़ करके, अ, फिल्ट्रेशन प्लांट से और फिर पाइप्स के थ्रू, अ, जो पब-, जनरल पब्लिक है उनके घर तक पहुंचाना, ये भी आप ही का काम है। उसके बाद पानी को स-, अ, जब जो वेस्ट वाटर है उसके साथ भी आप ही ने डील करना है। इरिगेशन इंजीनियरिंग आपको आएगी जिसमें, अ, खेतों तक पानी पहुंचाने के लिए जो, अ, जो भी कंस्ट्रक्शन है, जैसे कैनाल्स आपको कंस्ट्रक्ट करनी है, तो और वेरियस जो पार्ट्स हैं वो आपको कंस्ट्रक्ट करने पड़ेंगे। तो ये fluidmechanics आपको फ्लूइड के बिहेवियर को समझने में मदद करती है। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन है जिसमें आपको बताएंगे फ्लूइड्स दो तरह के, रियल और आइडियल फ्लूइड होते हैं। ठीक है, fluidmechanics में हाइड्रोस्टैटिक, हाइड्रोडाइनमिक्स और हाइड्रोलिक्स क्या होता है। अगर पानी, पानी अलग-अलग स्टेट्स में होगा, अगर रुका हुआ पानी है, ठीक है, अगर एक ही जगह पे रुका हुआ पानी है, जैसे पानी की टंकी में पानी जो होता है वो फ्लो नहीं करता, वो एक ही जगह पे स्टैटिक रहता है। स्टैटिक्स का मतलब होता है एट रेस्ट, जब कोई चीज़ रेस्ट पे है, तो जब पानी रेस्ट पे है तो उसको बोलेंगे हाइड्रोस्टैटिक। हाइड्रो मतलब वाटर एंड स्टैटिक्स मतलब रुका हुआ पानी, यानी, अ, हम पानी के बिहेवियर के बारे में स्टडी कर रहे हैं तब जब वो पानी रुका हुआ है। एक ब्रांच fluidmechanics की होती है जिसको बोलते हैं हाइड्रोडायनामिक्स। डायनामिक्स मतलब रुका हुआ, अ, मोशन में, जैसे नालियों में पानी मोशन में होता है, पाइपों में पानी मोशन में होता है, तो ये हाइड्रोडायनामिक्स में आ जाता है। और हाइड्रोलिक्स, हाइड्रोलिक्स फ्लूइड की, fluidmechanics की वो ब्रांच है जिसमें हम सिर्फ वाटर के बारे में पढ़ते हैं, पानी के बारे में पढ़ते हैं, पानी की मैकेनिक्स के बारे में पढ़ते हैं। और पहले इस सब्जेक्ट को हाइड्रोलिक्स ही कहा जाता था, बट धीरे धीरे, मतलब पहले हमें सिर्फ पानी के बारे में ही पढ़ाया जाता था, तो माना जाता था कि सिविल इंजीनियर को सिर्फ पानी के साथ ही डील करना होता, लेकिन धीरे धीरे समझ आया नहीं, सिविल इंजीनियरिंग आज कंस्ट्रक्शन होती है, आप देखते हो बहुत बड़ी बड़ी ऊंची इमारतें बनती हैं, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनती हैं, तो उस पर विंड का प्रेशर भी एक्ट करता है। और आपको पता है हवा जो होती है that is also a fluid, तो हवा का ये सारा बिहेवियर हमें पूरे फ्लूइड का हमें पता होना चाहिए। प्रॉपर्टीज़ ऑफ द फ्लूइड, अब फ्लूइड की प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करते हैं। फ्लूइड की डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ये सेकंड चैप्टर में आप पढ़ोगे, और उसमें उसकी mass density, specific weight, specific gravity, viscosity, surface tension, cohesion, adhesion, capillarity, vapour pressure and compressibility. तो प्रॉपर्टीज़ फ्लूइड की कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ हैं उसकी सिर्फ डेफिनेशंस आपको समझाई जाएंगी, और इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, बेसिक्स है ये, ठीक है, और इम्पॉर्टेंट भी ये चैप्टर भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जब भी आप किसी चीज़ के बारे में पढ़ते हो तो उसका पहला दूसरा चैप्टर प्रॉपर्टीज़ ही होती हैं। तो आपने अभी फ्लूइड की डेफिनेशन को समझा कि फ्लूइड वो सबस्टेंस है जो फ्लो कर सकता है, ठीक है। तो दो ही स्टेट्स हैं मैटर की जिसमें चीज़ फ्लो कर सकती है, या तो वो लिक्विड स्टेट है या तो वो गैसियस स्टेट है, ठीक है। तो इसकी डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ हैं, इसको आप अच्छे से पढ़िएगा। उसके बाद हमारे पास आता है हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। पानी जब रुका हुआ है तो तब उस, उस रुके हुए पानी की वजह से अगर उसके अंदर कोई चीज़ हम फेंकते हैं तो क्या प्रेशर एक रुका हुआ पानी उसके ऊपर डालता है, आप स्विमिंग पूल के अंदर उतरते हैं तो आपकी बॉडी के ऊपर पानी, खड़ा पानी, रुका हुआ पानी कितना प्रेशर डालता है, ये हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर में आप पढ़ते हो। तो इसमें वेरियस और जो चीज़ें आने वाली हैं, प्रेशर प्रेशर के बारे में समझोगे, प्रेशर होता क्या है, प्रेशर होता है force per unit area, intensity of pressure, pressure head, Pascal's law and its application, total pressure, resultant pressure and centre of pressure, total pressure and centre of pressure on the horizontal, vertical plane, surfaces of rectangle, triangular, trapezoidal shapes and circular. तो इसमें से बीस नंबर का क्वेश्चन आता है। प्रॉपर्टीज़ ऑफ फ्लूइड्स में से भी बीस तक का नंबर का क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है measurement of pressure. Measurement of pressure में आपको मैनोमीटर के ऊपर काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, तो आप लगा लो ये चैप्टर भी हमारा बीस नंबर का है। तो इसमें आप प्रेशर के बारे में पढ़ोगे, प्रेशर मेजरिंग डिवाइसेस होते हैं जिसमें एक तो हमारा मैनोमीटर है और दूसरा प्रेशर गॉजेस का इस्तेमाल किया जाता है। तो इन्हीं के बारे में आप डिटेल में पढ़ोगे मेजरमेंट ऑफ। तो पांचवा हमारा आ जाता है fundamental of the fluid flow. हमारा फ्लूइड कैसे फ्लो करता है वो fundamental of fundamentals of fluid flow. अब फ्लोइंग मतलब डायनामिक्स में चले गए, जब uh, कोई चीज़ मोशन में आ जाती है तो उसमें किस किस तरह की एनर्जी होती है। पहले तो ये बताया कि टाइप ऑफ द फ्लो कौन कौन से हैं। स्टीडी होता है, अनस्टीडी फ्लो होता है, लैमिनर होता है, टर्बुलेंट होता है, यूनिफॉर्म फ्लो होता है, नॉन यूनिफॉर्म फ्लो होता है। इन डेफिनेशंस को आप समझोगे। अच्छा, उसके बाद एक इक्वेशन है discharge and the continuity equation के बारे में आप पढ़ोगे। Types of the hydraulic energy, potential energy, kinematic, कौन। अब देखो मोशन में आने के लिए किसी भी सबस्टेंस को में एनर्जी होनी चाहिए, बिना एनर्जी के कोई भी चीज़ मूव नहीं कर सकते। तो किस किस तरह की एनर्जी है इसमें पैदा होती है जिसकी वजह से आपका फ्लूइड जो है वो मोशन में आता है। उसके बाद बर्नौलीज की थ्योरम है, स्टेटमेंट एंड द डिस्क्रिप्शन आप इसमें पढ़ोगे और सिंपल न्यूमेरिकल आप बर्नौलीज इक्वेशन पे करोगे। उसके बाद फ्लो मेजरमेंट, फ्लो को कैसे मेज़र किया जाता है उसके लिए डिफरेंट डिवाइसेस का इस्तेमाल किया जाता है। पानी मोशन में है तो अगर उसके उसका डिस्चार्ज मेज़र करना है तो कौन कौन से हम इंस्ट्रूमेंट्स का इस्तेमाल करेंगे। तो वेंचुरी मीटर और माउथ पीस का इस्तेमाल होता है, पिटॉइड ट्यूब का इस्तेमाल होता है, ऑरिफाइज एंड ऑरिफाइज मीटर का इस्तेमाल होता है, करंट मीटर का इस्तेमाल होता है, नॉर्चेज एंड वेयर्स का इस्तेमाल होता है। Flow through the pipes, flow through pipes भी बहुत इंपॉर्टेंट हमारा आ गया। देखो एक तो होता है ओपन फ्लो, एक होता है क्लोज्ड, जो हमारा पाइप्स के थ्रू फ्लो होता है। तो ऊपर अभी आप ओपन फ्लो के बारे में स्टडी कर रहे हो, लेकिन जब वो चीज़ पाइप के अंदर से जब फ्लूइड मोशन फ्लो करता है तो क्या-क्या चीज़ों से उसको गुजरना पड़ता है, तो ये चीज़ बताया। इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है रेनॉल्ड्स नंबर। रेनॉल्ड नंबर आपको बताता है कि वो लैमिनर फ्लो है या टर्बुलेंट फ्लो है, ठीक है। Critical velocity and velocity distribution in the pipe of the laminar flow, head loss, इसमें कुछ न्यूमेरिकल्स हैं जो आपने करने हैं। तो ये पहले पांच, अगर आप चैप्टर पढ़ लेते हो, पाँच सात चैप्टर, तो आपका आराम से ये जो है क्लियर हो जाएगा। सभी बीस बीस नंबर के चैप्टर हैं और fluidmechanics आपकी अच्छे से पास हो जाएगी।
Flow through the open channels, पहले आपने क्लोज्ड में मतलब आपने सिर्फ पाइप्स के बीच में से फ्लो पढ़ा, अब है flow through the open channels. Open channels भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप अच्छे से पढ़िए, ये भी बीस नंबर का हमारा पेपर में आता है। और उसके बाद लास्ट हमारा चैप्टर है दैट इज़ हाइड्रोलिक पंप्स। और इसके बाद कुछ प्रैक्टिकल्स हैं, ये आपको कॉलेज में कंडक्ट करवाए जाएंगे। बर्नौलीज थ्योरम के ऊपर एक प्रैक्टिकल है, वेंचू वेंचुरी मीटर कोफिशिएंट को कैसे फाइंड आउट किया जाता है to determine the coefficient of viscos velocity, coefficient of discharge, coefficient of contraction of an orifice and verify the relation between them to perform the Reynold experiment. तो इस तरह से ये सारे के सारे हमारे प्रैक्टिकल्स हैं, ये आपको कॉलेज में कंडक्ट करवाए जाएंगे। और ये हमारा हंड्रेड मार्क्स का पेपर आता है fluidmechanics का, ठीक है। और, और कुछ हमारा जो वाइवा होगा प्रैक्टिकल का, प्रैक्टिकल का भी एक्सटर्नल वाइवा इसका होगा कोई पचास नंबर तक का, ठीक है। और इंटरनल में भी इसके पच्चीस नंबर जो है आपको टीचर जो है वो अलॉट करता है। उसके बाद तो अब आ जाता है हमारा second subject that is appliedmechanics. अब ये appliedmechanics बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। अगेन मैकेनिक्स जो आपकी अप्लाई होने वाली है। मैकेनिक्स जिनको नहीं पता मैं बता दूं, फिज़िक्स की एक ब्रांच होती है जिसमें हम आ, किसी भी चीज़ को पढ़ते हैं, किसी भी चीज़ के बिहेवियर के बारे में पढ़ते हैं under the effect of the external forces. जब किसी चीज़ पे फोर्स एक्ट करती है तो वो किस तरीके से बिहेव करेगा, बिहेव मतलब डिफॉर्म होगा, टूटेगा, अपनी शेप को चेंज करेगा, साइज़ को चेंज करेगा, क्या तरह के, किस तरह के इसका बिहेवियर होगा, वो हम मैकेनिक्स में पढ़ते हैं। अब यहाँ पे appliedmechanics है क्योंकि आपने एज अ सिविल इंजीनियर या मैकेनिकल इंजीनियर आपने जब इस चीज़ को अप्लाई करना है तो इसकी एप्लीकेशन क्या है और क्या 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 इफेक्ट इसमें प्रोड्यूस होने वाले हैं। तो कुछ इसमें बेसिक है जो आपको पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन है मैकेनिक्स की, वो आपको पढ़ाई जा रही है। स्टैटिक डायनामिक जाहिर सी बात है, अब यहाँ पे अप्लाइड में मतलब आप ये दोनों पे लगती है, fluidmechanics पे भी यही चीज़ लगेगी और आपकी सॉलिड मैकेनिक्स यानी स्ट्रक्चर मैकेनिक्स पे भी वही चीज़ें लगेंगी। फोर्सेस के बारे में पढ़ोगे, फोर्स एक्चुअल में होती क्या है और क्या ये करती है। Definition, basic quantities and derived quantities of the basic units and the derived units, different system of the units, F P S, C G S, M K S, S I and their converse conversion from one to another. देखो अब एक इंजीनियर को ये भी पता होना चाहिए कि किस किस तरह की जो सिस्टम uh, का इस्तेमाल किया जाता है मेज़रमेंट के लिए। तो तीन हमारी आपको पता है फंडामेंटल क्वांटिटीज़ हैं जिसमें मास, लेंथ और टाइम आता है। मास, लेंथ और टाइम को एक सिस्टम में फुट, पाउंड और सेकंड से मेज़र किया जाता है, यानी लेंथ को फुट से, मास को पाउंड से और टाइम को सेकंड्स में मेज़र किया जाता है। दूसरा सी जी एस है, सेंटीमीटर ग्राम सेकंड। तीसरा एम के एस है, मीटर किलो सेकंड। और चौथा है एस आई सिस्टम, System international. Concept of the rigid body, scalar and the vector quantities, ये हमारा कॉन्सेप्ट है रिजिड, ये रिजिड बॉडी, स्केलर और वेक्टर क्वांटिटी के कॉन्सेप्ट। उसके बाद आ जाता है हमारा laws of the forces. Laws of forces, force के बारे में पढ़ोगे, फोर्स क्या चीज़ होती है, कैसे मेज़र इसको किया जाता है, आ, किस किस तरह की टाइप्स क्या क्या है फोर्सेस की जो आपने इंजीनियरिंग में अप्लाई करनी है, जैसे पॉइंट लोड, कंसनट्रेटेड लोड होते हैं, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड होते हैं, क्या अफेक्ट फोर्स का पड़ता है, करेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं फोर्सेस के। डिफरेंट फोर्स सिस्टम है, कोप्लेनर और नॉन कोप्लेनर होता है। Principles of transmissibility of the forces, law of superposition principle, ये आप पढ़ोगे इसके अंदर। अ, उसके बाद डिफरेंट लॉज होते हैं, पैरेललोग्राम लॉ है, ट्राइंगल लॉ है, पॉलीगन लॉ है, ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे लॉज ऑफ द फोर्सेस के अंदर, ठीक है। और लैमीज थ्योरम भी है इसके अंदर, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। मूवमेंट चैप्टर आ जाता है। Movement, movement is the force times perpendicular distance. Force को जब हम डिस्टेंस के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो मूवमेंट डेवलप होती है किसी बॉडी के अंदर। ये चैप्टर भी बड़ा इंपॉर्टेंट है और 20 नंबर का क्वेश्चन इसमें से भी निकलता है। कॉन्सेप्ट ऑफ द मूवमेंट पढ़ोगे, मूवमेंट और of a force and the unit of the movement, Varignon's theorem पढ़ोगे, principle of the movement and its application, steel yard, safety valve, reaction at support, parallel forces क्या होती है, concept of the force, its properties and the effects, general condition of the equilibrium of the bodies under coplanar forces, position of resultant force by the movement. उसके बाद हम चौथे आ जाते हैं friction. Now what is friction? Friction एक बहुत इंपॉर्टेंट फोर्स है जो रेजिस्ट करती है बॉडी को, ठीक है, एक पैसिव फोर्स है। जब भी कोई, जब भी मोशन होता है तो फ्रिक्शन जो है वो एक्टिव हो जाती है, यानी जब भी कोई बॉडी मूव कर रही है तो ये इसको रेजिस्ट करती है, उसकी, उसको रोकती है मूव होने से। तो इसका कॉन्सेप्ट क्या है, टाइप क्या क्या है फ्रिक्शन की, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन क्या होता है, laws of static friction, coefficient of friction, angle of friction, angle of repose, cone of friction, ये सारी चीज़ें आप फ्रिक्शन के अंदर पढ़ोगे। उसके बाद सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी बहुत इंपॉर्टेंट हमारा एक चैप्टर है। सेंटर ऑफ ग्रेविटी आप जानते हो कि मास हर बॉडी का एक जगह पे कॉन्सेंट्रेटेड होता है, ठीक है। उसको कैसे निकाला जाता है डिफरेंट डिफरेंट फिगर्स में, कुछ तो जियोमेट्रिक फिगर्स होती हैं और कुछ जो होती हैं वो उनको मिलाकर बनी हुई शेप्स होती हैं। क्योंकि अब जब आप एक इंजीनियर बनोगे तो आपको मटेरियल के क्रॉस सेक्शन के साथ जब डिफरेंट डिफरेंट क्रॉस सेक्शन के आप मटेरियल्स के साथ डील करोगे तो उनका सीजी कहाँ पे आ रहा है, ये सेंटर ऑफ ग्रेविटी में हमारे पास आता है। उसके बाद सिंपल मशीन्स हैं, ठीक है। सिंपल मशीन्स का भी चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, बीस नंबर का, इसमें से भी हमारा क्वेश्चन जो है वो निकलता है। लास्ट चैप्टर हमारा है टॉर्जन, टॉर्जन को भी आप कर लीजिएगा, बड़ा अच्छा, ये भी कोई बीस मार्क्स का है। तो इसकी स्ट्रैटेजी अगर करनी हो तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप पहला चैप्टर इंट्रोडक्शन कर लीजिए, लॉज ऑफ द फोर्सेस आप पढ़ लीजिए, मूवमेंट पढ़ सकते हैं, फ्रिक्शन पढ़ सकते हैं और सेंटर ऑफ ग्रेविटी। और अगर इन जो मैंने बताए हैं इसमें से अगर छोड़ना हो तो मूवमेंट को छोड़ दो। तो ये जो तीन चैप्टर चार चैप्टर हैं, इंट्रोडक्शन, लॉज ऑफ फोर्सेस, फ्रिक्शन और सेंटर ऑफ ग्रेविटी। और याद रखना लॉज ऑफ फोर्सेस को किसी भी सूरत पे मत छोड़ के जाना, ये चालीस से साठ नंबर का इसी में से खाली लॉज ऑफ फोर्सेस में से ही आता है। तो ये था हमारा। अच्छा, इसके प्रैक्टिकल्स हैं कुछ, इन प्रैक्टिकल्स को आप परफॉर्म करिए, पढ़िए, और पचास नंबर का हमारा प्रैक्टिकल होगा इसका।